नमस्कार, आप देख रहे हैं टारगेट विद alok online institute। मैं हूँ Vivek Mishra. 8 PM news bulletin में उन तमाम खबरों पर नजर डालेंगे जो आपकी परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित होंगे, लेकिन उसके पहले हेडलाइंस पर डालते हैं एक नज़र। चीन ने आयोजित किया अफगानिस्तान, नेपाल और पाकिस्तान के साथ चतुष्पक्षीय वार्ता। चारों देशों ने ग्रीन चैनल खोलने पर किया विचार। चीन को मिला तीनों देशों का सक्रिय समर्थन। केंद्र सरकार ने सेबी प्रमुख अजय त्यागी को दिया 18 महीने का सेवा विस्तार। उदय कोटक समिति और म्यूचुअल फंड कैटेगरीज में बदलाव जैसे कर चुके हैं कई सुधार। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। हाल ही में चीन ने पाकिस्तान, अफगानिस्तान और नेपाल के विदेश मंत्रियों के साथ चतुष्पक्षीय वार्ता का आयोजन किया। चीन की इस कूटनीतिक वार्ता में कोविड 19 महामारी को रोकने, आर्थिक सुधार को बढ़ावा देने और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जैसी बुनियादी परियोजनाओं को फिर से शुरू करने के लिए चार सूत्रीय योजना का प्रस्ताव रखा गया। इस प्रस्ताव में महामारी से लड़ने में आम सहमति साझा करना, चीन और पाकिस्तान के महामारी के संयुक्त रोकथाम और नियंत्रण मॉडल से सीखना, चारों देशों के बीच ग्रीन चैनल खोलने पर विचार करना, चीन और अन्य तीन देशों के साथ कोरोना महामारी के बचाव के संदर्भ में विशेष तकनीक और टीके साझा करने जैसी पहल शामिल हैं। आपको बता दें कि ग्रीन चैनल एक ऐसा मार्ग होता है जिसके जरिए यात्री हवाई अड्डे पर सीमा शुल्क देने के बाद यह दावा करते हैं कि उनके पास कोई आपत्तिजनक सामान नहीं है। इस वार्ता में चीन की कूटनीतिक विजय भी देखी गई, क्योंकि पाकिस्तान, नेपाल और अफगानिस्तान ने चीन की चार सूत्रीय प्रस्ताव का समर्थन किया है। इस मौके पर चीन ने तीनों देशों से अपने भौगोलिक हितों का लाभ उठाने, आदान प्रदान और संपर्क को मजबूत करने तथा क्षेत्रीय शांति की रक्षा करने के लिए कहा है। चीन की यह टिप्पणी भारत और चीन के खराब रिश्तों के बीच भारत के लिए भी काफ़ी मायने रखता है। भारत को चीन की इस वार्ता को एक संदेश के रूप में देखे जाने की आवश्यकता है। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी के प्रमुख अजय त्यागी का कार्यकाल केंद्र सरकार ने बढ़ा दिया है। श्री त्यागी का कार्यकाल इसी साल सितंबर में समाप्त हो रहा था। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने त्यागी का कार्यकाल फरवरी 2022 तक के लिए बढ़ाया है। कार्मिक मंत्रालय के एक बयान में कहा गया कि प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने त्यागी का कार्यकाल 18 माह बढ़ाने को मंजूरी दे दी है। श्री त्यागी का कार्यकाल 1 सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2022 तक के लिए बढ़ाया गया है। गौरतलब है कि हिमाचल प्रदेश कैडर के उन्नीस बैच के सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी अजय त्यागी को मार्च 2017 में सेबी का चेयरमैन बनाया गया था। फिर मार्च 2020 में छह महीने के लिए इनका कार्यकाल अगस्त तक के लिए बढ़ा दिया गया था। श्री त्यागी के कार्यकाल में सेबी ने कारपोरेट गवर्नेंस पर उदय कोटक समिति की नियुक्ति और उसकी सिफारिशों पर क्रियान्वयन के अलावा म्यूचुअल फंड कैटेगरीज में बदलाव लाने के साथ ही कार्वी मामले में तेजी से कार्यवाही करने जैसे महत्वपूर्ण सुधार किए हैं। गौरतलब है कि सेबी यानी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड भारत में प्रतिभूति और वित्त के लिए नियामक बोर्ड है। सेबी की स्थापना 12 अप्रैल 1988 को हुआ था। सेबी अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत इसे 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को वैधानिक मान्यता प्राप्त हुई। इसका मुख्य कार्य प्रतिभूति बाजार के विकास का उन्नयन करना और उसे विनियमित करना और उससे संबंधित विषयों का प्रावधान करना है। सेबी का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। और अब अंत में चलते चलते कुछ छोटी लेकिन महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र। हाल ही में नेपाल के विदेश मंत्री ने अपने एक बयान में कहा कि भारत, नेपाल और यूनाइटेड किंगडम के बीच साल उन्नीस सौ सैंतालीस का समझौता जो गोरखा सैनिकों की सैन्य सेवा से संबंधित है, वह निरर्थक हो गया। यह एक ऐसा समझौता था जिसके माध्यम से नेपाली युवाओं को विदेश जाने की मंजूरी मिलती थी। इस समझौते के अनुसार भारत और ब्रिटेन अपने देश की सेना में नेपाली या गोरखाओं की भर्ती कर सकते थे। आपको बताते चलें कि नेपाल के गोरखा सैनिक तकरीबन 60 सालों से भारतीय सेना का अभिन्न अंग रहे हैं और वर्तमान समय में सात गोरखा रेजिमेंट में कुल उनतालीस बटालियन कार्यरत हैं। आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियों से संबंधित योजना को राज्य के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन की मंजूरी मिल गई है। इस संबंध में राज्यपाल ने आंध्र प्रदेश विकेंद्रीकरण एवं समग्र क्षेत्रों का समावेशी विकास विधेयक 2020 और राजधानी क्षेत्र विकास प्राधिकरण निरसन विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी है। आंध्र प्रदेश की सरकार की योजना अनुसार राज्य में निर्माणाधीन अमरावती को विधायी राजधानी, विशाखापत्तनम को कार्यकारी राजधानी और कर्नूल को न्यायिक राजधानी के रूप में मान्यता मिल जाएगी। यह निर्णय retired IAS G N Rao की अध्यक्षता वाली समिति के सुझाव पर लिया गया है। यह मॉडल दक्षिण अफ्रीका मॉडल के नाम से जाना जाएगा। इस्लामाबाद उच्च न्यायालय की दो सदस्यीय पीठ ने 50 वर्षीय सेवानिवृत्त भारतीय नौसेना अधिकारी कुलभूषण जाधव के मामले में तीन वरिष्ठ वकीलों की नियुक्ति की मंजूरी दे दी है। कुलभूषण जाधव को पाकिस्तानी सैन्य अदालत ने जासूसी और आतंकवाद के आरोपों में अप्रैल 2017 में मौत की सजा सुनाई थी, जिसको लेकर Bharat international court of justice यानी आईसीटी का दरवाज़ा खटखटाया था।
अदालत ने तीन वरिष्ठ वकीलों को एमिकस क्यूरी के रूप में नियुक्ति की मंजूरी दी है। एमिकस क्यूरी किसी भी मामले में दोषी की सहायता के लिए अदालत द्वारा नियुक्त वकीलों को कहा जाता है। आपको बता दें कि कुलभूषण जाधव को पाकिस्तान ने 3 मार्च 2016 को बलूचिस्तान में आतंकवाद और जासूसी का झूठा आरोप लगाकर गिरफ्तार करने का दावा करता है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल जीसी मुर्मू ने अपने पद से इस्तीफा देने के बाद मनोज सिन्हा को जम्मू कश्मीर का नया उपराज्यपाल बनाया गया है। वहीं जीसी मुर्मू को देश का नया सीएजी बनाया जा सकता है, क्योंकि यह पद जल्द ही रिक्त होने वाला है। मौजूदा ऑडिटर राजीव महर्षि पैंसठ वर्ष के हो चुके हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी का पद एक संवैधानिक पद है और इसे खाली नहीं छोड़ा जा सकता। वहीं बीजेपी नेता मनोज सिन्हा मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में रेल राज्य मंत्री रह चुके हैं। पिछले वर्ष लोकसभा चुनाव में उन्होंने गाजीपुर से चुनाव लड़ा था, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा। आयरलैंड के पूर्व राजनेता और नोबेल पुरस्कार विजेता जॉन ह्यूम का तिरासी वर्ष की अवस्था में निधन हो गया। वे पिछले कई वर्षों से बीमार चल रहे थे। आयरलैंड के प्रधानमंत्री मिशेल मार्टिन ने कहा कि ह्यूम एक महान नायक और सच्चे शांति कार्यकर्ता थे। वहीं उनकी मृत्यु पर तिब्बती धर्मगुरु ने भी शोक व्यक्त किया है। आपको बताते चलें कि जॉन ह्यूम उत्तरी आयरलैंड में विद्रोहियों के साथ समझौता कराने में अहम भूमिका निभाई थी, जिसके लिए उन्हें शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसी समझौते की वजह से उत्तरी आयरलैंड में हिंसा खत्म हो गया। उन्हें साल उन्नीस के शांति समझौते का अहम सूत्रधार माना जाता है। केंद्रीय जल शक्ति गजेंद्र सिंह शेखावत और केंद्रीय कपड़ा मंत्री और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने स्वच्छ भारत क्रांति नाम से एक पुस्तक लॉन्च किया। पेयजल और स्वच्छता विभाग के सचिव श्री परमेश्वरन अय्यर द्वारा संपादित पुस्तक द स्वच्छ भारत रिवॉल्यूशन का यह हिंदी अनुवाद है। पुस्तक को चार प्रमुख खंडों में व्यवस्थित किया गया है, जो स्वच्छ भारत मिशन के चार प्रमुख सार्वजनिक वित्त पोषण, राजनीतिक नेतृत्व, भागीदारी और जन भागीदारी स्तंभ हैं। यह पुस्तक 35 निबंधों के माध्यम से अपने दृष्टिकोण को साझा करते हुए स्वच्छ भारत मिशन के उल्लेखनीय यात्रा को दर्शाती है। इसमें अमिताभ कोट, अमिताभ बच्चन, अरुण जेटली, अक्षय कुमार, बिल गेट्स, रतन टाटा, सदगुरु और तवलीन सिंह द्वारा लिखित निबंधों का संकलन किया गया है। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमको ज़रूर सूचित करें। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए टारगेट विद alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।